हेलो दोस्तों, तो इस वाले वीडियो पार्ट में हम लोग देखने वाले हैं ग्राफ ऑफ Polynomials. ऑलराइट, तो क्लास नाइन्थ में हम लोगों ने Polynomials के यहाँ पे रूट्स फाइंड आउट किए थे, ओके, और उसके ऊपर से हम लोगों को जीरो या फिर हम लोगों ने रूट्स डिफाइन किए थे। बट क्लास टेन में एक्सपेक्टेड क्या है हम लोगों को, यहाँ पे हम लोगों का उनका नेचर यानी ग्राफ स्टडी करना है। और अगर हम लोग ग्राफ स्टडी करेंगे तो हम लोग उसको एप्लीकेशन में अच्छे तरीके से लेके आ सकते हैं, स्पेशल इन science. तो चलो स्टार्ट करते हैं ग्राफ ऑफ Polynomials. तो बेसिकली सबसे पहले हम लोग देखेंगे graph of what, linear polynomial. तो बेसिकली linear पॉलिनॉमियल एक ऐसा पॉलिनॉमियल होता है जिसके अंदर वेरिएबल का हाईएस्ट पावर यानी डिग्री वन होता है। तो फॉर एग्जांपल मैं एक स्टैंडर्ड फॉर्म ले लेता हूं, that is what y equals to, y equals to let's say a x plus b, okay, whereas यहाँ पे x मतलब हमारा होता है वेरिएबल और a और b हमारे होने चाहिए कॉन्स्टेंट्स। यहाँ पे a बनेगा हमारा कोफिशिएंट, यहाँ b बनेगा कांस्टेंट, और जो कि हमारे रियल नंबर्स होने चाहिए। ऑलराइट, तो एक एग्जांपल के तौर से अगर मैं समझ लूँ यहाँ पे, तो y equals to if I take two x minus five, ठीक है, तो यहाँ पे टू बन गया हमारा x का वेरिएबल और फाइव बन गया हमारा कांस्टेंट। ऑलराइट, तो हम लोग इसके ऊपर से क्या जीरो निकाल सकते हैं? ऑब्वियसली हम लोग निकाल सकते हैं। जीरो मतलब क्या होता है, वेरिएबल का ऐसा वैल्यू जो पूरे फंक्शन को यहाँ पे जीरो बना दे। तो फॉर थोड़ी देर के लिए अगर मैं यहाँ पे x का वैल्यू यहाँ पे अगर मैं 2.5 रख दूँ, 2.5 मतलब होता है हमारा फाइव बाई टू, अगर ये रख दूँ तो ऑब्वियसली y इक्वल बन जाएगा जीरो। ओके, तो y बनेगा हमारा five minus five which is equal to zero. तो x के इस वैल्यू को हम लोग कहेंगे Zero of a Polynomial. और दूसरी बात ऐसी है कि अगर मैं ये वैल्यू पुट कर दूं इस वाले इक्वेशन के अंदर और इसको हम लोग ग्राफ पेपर के ऊपर प्लॉट करेंगे तो हमको यहाँ पे दिखाई देगा एक स्ट्रेट लाइन जो कि एक्स एक्सिस को कट करेगा एट 2.5 मतलब फाइव बाई टू पॉइंट पे। ओके, तो क्यों ना हम लोग इसको एनालिसिस करें ग्राफ के ऊपर। तो चलो देखते हैं हम। तो मैंने यहाँ पे एक ग्राफ पेपर लिया है और उसके ऊपर एक्स वाई प्लेन हम लोगों ने प्लॉट किया है। तो ये हमारा एक्स एक्सिस, ये हमारा नेगेटिव एक्स, ये हमारा वाई और ये हमारा नेगेटिव वाई। तो चलो हमारा जो पॉलिनॉमियल इक्वेशन है जिसको हम लोग फंक्शन कहेंगे, हम लोग उसको ले लेते हैं। That is what y equals to था हमारे पास टू एक्स माइनस फाइव। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे x का वैल्यू लेता हूँ और इधर में नीचे में y का वैल्यू ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो ये रहेगा x वैल्यू, ये रहेगा हमारा y वैल्यू। चलो, तो अगर मैं यहाँ पे x equals to, x equals to अगर मैं 2.5 पुट करूंगा तो मुझे y मिलेगा जीरो। तो ये बन गया हमारा पहला पॉइंट जिसको हम लोग कहेंगे a। तो a के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास आ चुके हैं। तो a के कोऑर्डिनेट्स क्या बनेंगे, a बनेगा हमारा x होगा हमारा 2.5 that is what five by two और y हमारा जीरो है। ऑलराइट, तो चलो देखते हैं नेक्स्ट। अगर मैं यहाँ पे x का वैल्यू वन पुट कर दूं तो ऑब्वियसली तो ये वाले इक्वेशन के अंदर x इक्वल्स वन पुट कर दूं तो टू माइनस फाइव बनेगा हमारा माइनस थ्री, तो y बनेगा हमारा माइनस थ्री। तो हमारे पास दूसरा पॉइंट आ चुका है जिसको हम लोग कहेंगे पॉइंट बी, और बी के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास क्या रहेंगे, तो बी रहेगा हमारा x कॉमा वाई, एक्स है हमारा यहाँ पे वन, वेराज वाई हमारा माइनस थ्री, राइट। तो चलो देखते हैं सी के लिए क्या पॉइंट्स बन सकते हैं। तो सी के लिए अगर मैं यहाँ पे कुछ वैल्यू सर्टेन वैल्यू पुट करूँ, let's say if I put x equals to four, तो ये क्या बनना चाहिए, x इक्वल्स टू फोर, इसके अंदर पुट करेंगे फोर टू ज़ा एट, एट माइनस फाइव बनेगा हमारा थ्री, राइट। तो यहाँ पे बनेगा सी के कोऑर्डिनेट्स एक्स कॉमा वाई, तो x का वैल्यू क्या होना चाहिए, तो ऑब्वियसली x बनेगा हमारा फोर और y बनेगा हमारा थ्री। तो क्यों ना इस तीन पॉइंट को कंसिडर करके हम लोग यहाँ पे उसका एक नेचर प्लॉट करें। तो देखते हैं पहला पॉइंट क्या हमारा 2.5, 0, तो x बनना चाहिए 2.5, तो यहाँ पे हमारे पास 2 है, ये हमारा 3 है, तो उसके बीच में 2.5 यहाँ कहीं आना चाहिए, ऑलराइट। तो ये बन गया हमारा पहला, और y zero मतलब x एक्सिस पे y zero बनेगा, तो ये हमारा पहला पॉइंट आ चुका है जो रहेगा हमारा a equals to what is that 2.5, 0, alright. तो चलो देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो हमारा b है, क्या है हमारा b पॉइंट, वन और माइनस थ्री, तो वन हमारा यहाँ पे है और माइनस थ्री हमारा यहाँ पे है, ऑलराइट। तो मैं यहाँ पे दूसरा पॉइंट ले लेता हूँ, देखो ये हमारा बी पॉइंट, ओके, ये हमारा बी पॉइंट है जो कि हमारा वन और माइनस थ्री है। तो मैं अब लिख देता हूँ वन कॉमा माइनस थ्री, और ये हमारा ए था जो कि था हमारा टू पॉइंट फाइव कॉमा था हमारा जीरो, ठीक है। और देन नेक्स्ट, अब हमारा लास्ट पॉइंट जो कि सी है फोर कॉमा थ्री, तो यहाँ पे ये फोर है और हमारा यहाँ पे एक्स एक्सिस हमारा फोर है और वाई एक्सिस हमारा यहाँ पे थ्री है। तो चलो हम लोग कुछ अलग कलर यहाँ पे यूज करता हूँ। तो मैं यहाँ पे ये बनेगा हमारा तीसरा पॉइंट जो हमारा पॉइंट सी है, ठीक है, जो कि हमारा पॉइंट सी है और उसके कोऑर्डिनेट्स है हमारे पास फोर कॉमा थ्री। अब तीनों पॉइंट को ज्वाइन करके हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन पास करेंगे। तो देखो ये हमारा एक पॉइंट बी है, ये हमारा दूसरा पॉइंट ए है और ये हमारा तीसरा पॉइंट सी है। तो इनमें से एक लाइन हम लोग पास करेंगे और ये कुछ ऐसे दिखानी चाहिए, ओके। तो चलो पास करते हैं हम लोग। तो ये लेट से तीनों में से पास हो रही है, हम लोग ऐसा कंसिडर कर लेते हैं, ओके। तो एक्चुअली में सी में से पास नहीं हो रही, बट हम लोग कंसिडर कर रहे हैं कि सी में से पास हो रही है, राइट। तो यहाँ पे हमको ये सच समझ में आएगा कि ये लाइन जो है जिसका नाम रहेगा हम लोग का y equals to two x minus five, okay. अब ये एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट कर रही है, तो ये एक्स एक्सिस को एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे कट कर रही है, तो ये पॉइंट रहेगा जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल। इस पॉइंट को हम लोग कहेंगे जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल, क्योंकि ये लाइन एक्स एक्सिस को उस पॉइंट पे कट करने वाली है, राइट। तो हमको इसके ऊपर से समझ में आया कि अगर हम लोग Linear polynomial का यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करने की कोशिश करेंगे तो हमको मिलेगा यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन, ओके। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, ठीक है। तो नेक्स्ट रहेगा हमारा ग्राफ ऑफ Quadratic Polynomial. तो गाइस Quadratic Polynomial का यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म हमारे पास पता है कि y इक्वल्स टू या फिर कोई function let's say f of x equals to हम लोग बोलेंगे यहाँ पे a x square plus b x plus c, right. तो यहाँ पे हमारे पास x जो है हमारा वेरिएबल है, x हमारे पास यहाँ पे वेरिएबल है।
एंड यहाँ पे ए बी सी जो है हमारे यहाँ पे रियल नंबर्स होने चाहिए, but a should not be zero. अगर यहाँ पे ए जीरो बन गया तो यहाँ पे हमारा जो a zero into x square बन जाएगा जीरो, और फिर से ये रहेगा सिर्फ बी एक्स प्लस सी, और बी एक्स प्लस सी मतलब बन जाएगा हमारे यहाँ पे linear polynomial, which is not expected at all. Alright, तो a should not be zero इतना काफी है, ठीक है। वेयर ए बी सी हमारे यहाँ पे रियल्स होने चाहिए, ठीक है। तो इसको प्लॉट करने से पहले हम लोग कुछ समझ लेते हैं कि हम लोगों ने यहाँ पे क्लास नाइन पे ऑलरेडी क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व किए थे, ठीक है। अब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हम लोगों ने सॉल्व किया था, तो हम लोग थोड़ा सा एग्जाम्पल की ओर से समझ लेते हैं उसको। मान लो मैंने कोई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल लिया, like what x square minus three x plus two, alright. अब इसको हम लोग अगर सॉल्व करेंगे उसके पहले मैं इसको कंपेयर करूंगा हमारे स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ, और हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म यहाँ पे ये है a x square plus b x plus c. तो यहाँ पे ए कितना है, तो यहाँ पे ए हमारा वन है, बी हमारा माइनस थ्री है और सी हमारा यहाँ पे टू है। तो I can write over here a equals to one, b equals to minus three and c equals to बन जाएगा हमारा टू, ऑलराइट। तो इसके ऊपर से हम लोग एक चीज यहाँ पे डिफाइन करेंगे जिसको हम लोग कहेंगे कैपिटल डी, और कैपिटल डी मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट, ये होता है हमारा डिस्क्रिमिनेंट, ओके। इस डिस्क्रिमिनेंट के ऊपर से हम लोग बहुत सारी चीजें निकाल सकते हैं। और डी वाला फॉर्मूला होता है डी इक्वल्स होता है b square minus four a c, ये होता है b square minus four a c. अब इसके ऊपर से हम लोग को बहुत सारी चीजें यहाँ पे समझने में आने वाली है। तो कौन कौन से देखो, अगर d का वैल्यू पॉजिटिव रहा तो क्या मिलेगा, वेरएज अगर d का वैल्यू यहाँ पे जीरो रहा तो क्या मिलेगा, और तीसरे पार्ट में अगर d का वैल्यू लेस देन जीरो यानी नेगेटिव रहा तो क्या मिलेगा। हम लोग एक बार चेक करते हैं। तो गाइस अगर यहाँ पे d का वैल्यू मान लो यहाँ पे d का वैल्यू अगर मेरे पास जीरो आ चुका है तो क्या बनेगा, if I write d equals to zero, तो यहाँ पे रूट्स या फिर हम लोग बोलेंगे फैक्टर्स, कोई इसको फैक्टर बोलेगा कोई इसको रूट्स, या फिर जीरो जो हो गए हमारे वो रहेंगे हमारे इक्वल, वो होने चाहिए इक्वल। और जैसे कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का हाईएस्ट पावर टू होता है तो ऑब्वियसली यहाँ पे मिलने वाले रूट्स भी दो रहेंगे और दोनों भी आपस में इक्वल रहेंगे। अगर हमारा डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू यानी ये वैल्यू अगर हमारा ग्रेटर देन जीरो है, दैट इज व्हाट पॉजिटिव है, तो क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे रूट्स या फिर हम लोग फैक्टर्स या फिर हम लोग उसको जीरोस को हम लोग कहेंगे रूट्स आर डिस्टिंक्ट, मतलब अलग होने चाहिए। ओके, ये अलग होने चाहिए और ये रियल भी हो सकते हैं, डिस्टिंक्ट अलग मतलब रियल कुछ भी वैल्यू हो सकती है। बट अगर डी का वैल्यू यहाँ पे गाइस लेस देन जीरो बनेगा तो रूट्स हमारे इमेजिनरी होंगे, रूट्स आर इमेजिनरी यानी नॉन रियल, नॉन रियल मतलब ये रियल नंबर के सेट में बिलोंग नहीं करेंगे, ठीक है। तो इनको हम लोग समझ लेते हैं, बट उसके पहले आपको d equals to b square minus four a c ये समझना पड़ेगा। तो इस वाले एग्जाम्पल को अगर मैं सॉल्व करूंगा तो हमको समझ में आएगा इसके फैक्टर्स क्या आने चाहिए। तो यहाँ पे a है हमारा वन, b हमारा माइनस थ्री और c हमारा टू। तो क्यों ना हम लोग प्रोडक्ट ए सी ले ले, तो ए सी बनेगा वन इंटू टू बन गया हमारा टू, और टू के फैक्टर्स क्या रहेंगे, ये बनेगा माइनस टू और माइनस वन, और इनका एडिशन आ गया हमारा माइनस थ्री।
तो ऑब्वियसली यहाँ पे कुछ ऐसे ले सकते हैं हम लोग, x square minus two x minus x plus two, right. क्यों ना इन दोनों का हम लोग पेयर कर ले, तो पहले पेयर में से मैं x कॉमन ले लूंगा तो ये बनेगा x माइनस टू, और दूसरे पेयर में से अगर मैं माइनस वन कॉमन ले लूं तो ये बनेगा x माइनस टू। तो हमारे पास पहला फैक्टर आ चुका है x माइनस टू और दूसरा फैक्टर आ चुका है हमारे पास x माइनस वन। ऑलराइट, अगर मैं इसको इक्वेशन में कन्वर्ट कर दूं, दैट इज व्हाट, इस पॉलिनॉमियल को अगर मैं जीरो के साथ कंपेयर करूंगा तो मेरे पास फाइनल आंसर कुछ ये ऐसा आएगा, x equals to two and x equals to one. तो गाइस ये बन गए हमारे Zeros of Polynomial. और इसका कहने का मतलब ये है, अगर मैं कोई भी Quadratic Polynomial यहाँ पे प्लॉट करूंगा तो ये दो पॉइंट्स में एक्स एक्सिस को कट करेंगी, दो पॉइंट्स में एक्स एक्सिस को कट करेंगी। वेयर एज हम लोगों ने ये देखा था कि अगर मैं Linear polynomial हम लोग यहाँ पे प्लॉट करते हैं तो एक्स एक्सिस को एक पॉइंट में कट करेंगी। This is the thing. अब ये कट कैसे करेगी, क्या करेंगी, हम लोग को ये समझ में आने के लिए ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग कहेंगे discriminant, that is what b square minus four a c. तो चलो हम लोग समझते हैं कुछ एग्जाम्पल के ऊपर से। तो मैंने यहाँ पे एक Quadratic Polynomial का एग्जाम्पल लिया है, that is what y equals to x square minus two x minus eight. Alright, तो इसको हम लोग सॉल्व करके फैक्टर्स भी निकाल सकते हैं, बट मान लो मैंने यहाँ पे कुछ डिफरेंट वैल्यूज ले ली, like what if I put x equals to minus two, तो मैं इसके अंदर x equals to minus two put करूंगा तो चेक करते हैं हम लोग कि हमारा y का वैल्यू क्या मिलेगा। तो ये ओवरऑल बनना चाहिए हम लोगों का, यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर बनेगा हमारा फोर, यहाँ पे माइनस टू इंटू एक्स बनेगा हमारा माइनस फोर, ऑलराइट, यहाँ पे माइनस टू और ये टू बनेगा माइनस फोर और ये बनेगा हमारा प्लस फोर और ये बनेगा हमारा माइनस एट। तो ओवरऑल ये आएगा जीरो। तो अगर मैं x equals to minus two put करूंगा तो आएगा जीरो। ऑलराइट, अगर मैं यहाँ पे x equals to minus one put करूंगा, अगर मैं यहाँ पे x equals to minus one put करूंगा तो y का मेरा वैल्यू बनना चाहिए यहाँ पे माइनस फाइव। ऑलराइट, अगर मैं यहाँ पे x equals to zero put करूंगा तो मेरा y बनना चाहिए यहाँ पे माइनस एट। ऑलराइट, अगर मैं x इक्वल्स टू यहाँ पे वन पुट करूंगा तो मेरा वैल्यू यहाँ पे बनना चाहिए माइनस नाइन। ओके, अगर मैं x equals to two put करूंगा तो I will get minus eight, then I will get what is that minus five and I will get zero seven, okay and so on. और यहाँ पे लेट्स से अगर मैं माइनस थ्री पुट करूंगा तो I will get what that seven. Okay, और यहाँ पे फाइव के लिए मुझे सेवन बनेगा और माइनस थ्री के लिए मुझे यहाँ पे सेवन मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने मान लो सॉल्व कर दिया। तो इसके ऊपर से मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूँ, तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि एट व्हाट वैल्यू हमारा y यहाँ पे जीरो बन रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे x equals to minus two put करूंगा तो हमारा y जीरो बन गया, तो मतलब ये बन गया हमारा zero of the polynomial. Similarly अगर मैं x equals to four put करूंगा तो यहाँ पे y जीरो बन रहा है, तो x इक्वल्स टू फोर भी हमारा एक दूसरा जीरो बन गया हमारा यहाँ पे पॉलिनोमियल का। और जैसे कि हमको पता है Quadratic Polynomial में हमारे हाईएस्ट पावर टू होता है यानी डिग्री टू होता है, तो ऑब्वियसली जीरो भी हमारे पास दो बनने चाहिए। ऑलराइट, तो चलो इसको हम लोग यहाँ पे प्लॉट करते हैं। तो प्लॉट करने से पहले हम लोग इसको कुछ पॉइंट्स के नाम दे देंगे और इसको हम लोग प्लॉट करेंगे। लेट्स से हमारा पहला पॉइंट है ए, ये मान लो हमारा बी है, देन हमारा ये सी है, ये है डी, ये है हमारा ई, देन ये एफ, उसके बाद ये जी, उसके बाद ये एच और ये हमारा आई पॉइंट। ओके, हम लोग इसको यहाँ पे इसके ऊपर प्लॉट कर देते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख पाओगे यहाँ पे मैंने ये पॉइंट्स यहाँ पे प्लॉट कर दिए। तो ये हमारा पहला पॉइंट ए है, ये बी है, ये सी, डी, ई, एफ, ये हमारा जी, एच, आई। तो एक्स एक्सिस पे जिन दो पॉइंट ने कट किया था, ये हमारा पॉइंट ए था और दूसरा हमारा यहाँ पे जी था। तो ये ए और जी यहाँ पे बनेंगे हमारे जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल। तो चलो अब इस वाले पार्ट में हम लोग क्या करेंगे, ये सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे और इसका नेचर स्टडी करेंगे। ऑलराइट, तो चलो हम लोग उसको ज्वाइन कर दे। तो मैंने यहाँ पे तो मैंने यहाँ पे सभी पॉइंट्स प्लॉट कर लिए और मुझे कुछ यहाँ पे यू टाइप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, like this, U type structure like this ऐसे दिखाई दे रहा है, और जो कि हमारा यहाँ पे स्मूथ curve होना चाहिए। ऑलराइट, अब यहाँ पे जिस पॉइंट पे ये यू बना रहा है उस पॉइंट को हम लोग कहेंगे vertex पॉइंट। तो आप लोग देख पाओगे कि ये हमारा जो पॉइंट है उसको हम लोग कहेंगे vertex पॉइंट। और vertex पॉइंट को पहचानना कैसे, जहाँ से ये यहाँ से ये यू शेप को दो इक्वल पार्ट में, मतलब सिमेट्री पार्ट्स में डिवाइड करेगा। तो चलो क्यों ना हम लोग उसको यहाँ से उसको डिवाइड करने की कोशिश करें और चेक करेंगे कि क्या हम लोग सही है। तो यहाँ पे अगर मैं उसको डिवाइड करूंगा तो मुझे समझ में आ जाएगा। तो कहाँ है हमारा पॉइंट, तो ये हमारा vertex पॉइंट है। तो अगर मैं उसमें से एक लाइन पास करूंगा ऐसे, तो ये ऑब्वियसली दो इक्वल्स पार्ट में डिवाइड करेगा। ये रहेगा हमारा पहला पार्ट और ये रहेगा हमारा दूसरा पार्ट। तो ये बन गया हमारा vertex पॉइंट। ऑलराइट, अब ये Parabola कहेंगे हम इसको, ये यू वाले शेप को हम लोग कहेंगे Parabola. तो कहने का मतलब ये है, अगर हम लोग Quadratic Polynomial को प्लॉट करेंगे तो we will get parabola in shape. तो यहाँ पे Parabola मतलब यू टाइप स्ट्रक्चर मिलना है। तो ये एक तो मिलेगा अप साइड ओपनिंग या फिर मिलेगा हमको डाउन साइड ओपनिंग। तो ये अप साइड या फिर डाउन साइड कैसे ओपन करेगा हम लोग वो चेक करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि Quadratic Polynomial का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है that is what, a x square plus b x plus c. तो मान लो एक्स स्क्वायर के साथ में जो कोएफिशिएंट है अगर वो पॉजिटिव है तो Parabola ओपन करेगा ऊपर के साइड में, अगर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपका नेगेटिव है तो Parabola ओपन करेगा डाउन साइड में। ऑलराइट, ये बन गया हमारा पहला इसका कंक्लूजन। दूसरा कंक्लूजन क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे ये Parabola एक्स एक्सिस पे कहां पे इंटरसेक्ट करेगा, तो Parabola एक्स एक्सिस में दो जगह पे इंटरसेक्ट करेगा ऑब्वियसली, अगर उसके रूट्स यहाँ पे हो गए हमारे यहाँ पे डिस्टिंक्ट यानी अलग। तो यहाँ पे रूट्स अलग कब रहेंगे इसके ऊपर मैंने अभी बात किया था, दैट इज व्हाट, अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो है तो आपको यहाँ पे Parabola एक्स एक्सिस में दो पॉइंट पे कट करेगा। अगर यहाँ पे d इक्वल्स जीरो है तो Parabola आपको एक्स एक्सिस में सिर्फ सिंगल पॉइंट पे कट करेगा। और आपका d लेस देन जीरो है तो Parabola एक्स एक्सिस को कट नहीं करेगा। तो चलो चेक करते हैं क्या सही में मैं हमने जो सॉल्व किया है उसके अंदर d का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है। तो यहाँ पे d मतलब होता है हमारा b square minus four A C, d होता है हमारा b square minus four A C. चलो वैल्यूज पुट करके चेक करते हैं। तो इसके अंदर हमारा b कितना था, तो इसके अंदर हमारा b था माइनस टू और माइनस टू का स्क्वायर बनेगा फोर। ऑलराइट, ये बनेगा four into A into C, C है हमारा माइनस एट और ए है हमारा वन माइनस एट और ये बनेगा हमारा one minus eight into one बनेगा हमारा माइनस एट और यहाँ पे माइनस साइन बनेगा प्लस एट, तो बन गया ये इंटू एट। तो एट फोर था thirty two, thirty two plus four बनेगा हमारा थर्टी सिक्स। तो ओवरऑल हमारा डी आ चुका है थर्टी सिक्स, यानी डी ग्रेटर देन जीरो। तो डी ग्रेटर देन जीरो तो Quadratic Polynomial के दो रूट्स जो कि डिस्टिंक्ट यानी अलग होने चाहिए। तो यहाँ पे दो रूट्स अलग आ रहे यानी दो जीरो आ चुके हैं, इसलिए इस वाले पॉलिनोमियल ने एक्स एक्सिस को दो पार्ट में डिवाइड किया है। Thank you very much.